Hello student, welcome to our science class. Today class is very special because in this class we will learn about the silk. Silk is very special fiber. It is very it is a natural fiber. It is a luster, मतलब चमकीला होता है, सॉफ्ट होता है, स्मूथ होता है, पहनने में अच्छे होते हैं, मतलब चमकीले दिखाई देते हैं। तो इसलिए इस तरीके के फाइबर को हम बोलते हैं सिल्क बोलते हैं। सिल्क, अब बात आती है सिल्क तो हो गया सब, सिल्क हमें मिलेगा कहाँ से, सिल्क का क्या कॉन्सेप्ट है? तो सिल्क बेटा एक इंसेक्ट होता है जो बटरफ्लाई के जैसे होता है, तितली के जैसे होता है, जिसे हम बोलते हैं silk moth बोलते हैं, जिसको हम silk moth बोलते हैं। ये silk moth को जो है हम कॉमनली जो है इसे जो है साइंटिफिक लैंग्वेज में अगर बात करें तो इसे हम बॉम्बिक्स मोरी बोलते हैं, बॉम्बिक्स मोरी बोलते हैं, ठीक है। और ये silk moth होता है, रहता कहाँ है, ये मैनेजमेंट कहाँ पर होता है? देखिए इसके मैंने इसको रेयरिंग करना मतलब इसको पालना और इससे पाल पालने के बाद इससे सिल्क प्रोडक्शन करना, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं Sericulture बोलते हैं। इस सिस्टम को हम Sericulture बोलते हैं, मतलब Sericulture के rearing and management of silk moth to obtain silk, ठीक है। Rearing and management of silk moth for obtaining silk is called sericulture. ये हमारा Sericulture होता है। अब Sericulture सबसे पहले जो है कहाँ पर खोजा गया था, कहाँ पर निकाला गया था? वो चाइना। चाइना ने सबसे पहले सिल्क को डिस्कवर्ड किया था, सिल्क को बारे में बताया था। अब सिल्क के सिल्क या बात करते हैं, सिल्क की बात हो ही गई है तो हम silk moth के बारे में डिटेलें पढ़ते हैं। Silk moth क्या काम करता है देखते हैं, silk moth कैसे होता है। तो पहले हम समझते हैं life cycle silk moth का जो है life cycle समझते हैं, life cycle of silk moth. देखिए हम एक फीमेल जो ये एक फीमेल silk moth जो है अंडे देती है, एक बार में लगभग लगभग जो है 400 से फाइव पाँच सौ अंडे एक बार में देती है, ठीक है। एक फीमेल silk moth जो है एक वन टाइम्स में, फर्स्ट टाइम में जो है एक ही बार में जो है ये 400 से 500 के बीच में अंडे देती है। रहती कहाँ है? और देखिए ये जो है एक मलबरी लीव होती है जिसे सहतूत बोलते हैं, ठीक है। सहतूत मलबरी पत्ती सहतूत की पत्तियों में होता है, ये वहीं पर जो है केप्ट किया जाता है, वहीं पर रहते हैं, ठीक है। तो जब ये 400 से 500 अंडे दिए हैं तो लगभग लगभग टू वीक के बाद जो है बेटा ये अंडे जो है टूट जाते हैं, ये अंडे टूट जाते हैं। अब अंडे टूट जाने से इनके अंदर एक लार्वा होता है, इनके अंदर लार्वा होता है जो लिक्विड टाइप का होता है, चिपचिपा होता है, जिसको हम बोलते हैं कैटरपिलर बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं कैटरपिलर बोलते हैं।
ठीक है। वो कैटरपिलर बाहर निकलता है और फाइव से सिक्स वीक के अंदर ये इतना खाता है, पत्तियों को इतना खाता है कि अपने इनिशियल वेट से लगभग लगभग टेन थाउजेंड हैवियर हो जाता है ये। टेन थाउजेंड टाइम हैवियर, जितना मतलब पहले छोटा रहेगा इतना बड़ा रहेगा, लेकिन ये फाइव और सिक्स वीक के अंदर लगभग लगभग इतना बड़ा हो गया, हो जाता है। इतना फ़र्क इसके अंदर आता है। क्यों? क्योंकि ये इतना ज़्यादा खाना खाता है। ठीक, इसी समय जब ये अंडे देता है फाइव टू सिक्स वीक के जब ये खाना खाता है, जब पत्तियों को खाता है, तो अब ये अपनी स्किन को जो है फोर टाइम्स चेंज करता है। मतलब इनकी स्किन पपड़ी बनती जाती है, वो निकलती जाती है, ठीक है। वो मतलब फोर टाइम्स स्किन को चेंज करते हैं। इस प्रोसेस को हम मॉल्टिंग बोलते हैं, मतलब चेंजिंग ऑफ स्किन। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं, मॉल्टिंग की प्रोसेस बोलते हैं। मॉल्टिंग हो गई। अब क्या हुआ, अब ये जो लार्वा रहेगा, या ये लार्वा को ही हम बोलते हैं कैटरपिलर बोलते हैं, ठीक है, लार्वे को ही हम बोलते हैं कैटरपिलर बोलते हैं। अब ये लार्वा जो होता है, ये लार्वा कैटरपिलर जो हमारा लार्वा था, अपने चारों तरफ एक सलाइवा एक्सक्रिएट करता है, सलाइवा एक्सक्रिएट करता है। सलाइवा एक चिपचिपा पदार्थ है, उसको एक्सक्रिएट करता है अपने सलाइवरी ग्लैंड के, और ये अपने सर को जो है एट, जैसे एट बनता है ना, ये ऐसे ऐसे मोड़ता है। मोड़ने से क्या होता है, अपने चारों तरफ, इसके चारों तरफ तरफ जो है एक प्रोटेक्टिव लेयर बन जाती है, एक प्रोटेक्टिव लेयर बन जाती है, स्पून टाइप का स्ट्रक्चर बना लेता है। जो टू थ्री डेज़ में जो है ये जो है कैटरपिलर जो है इसको पूरा एक घूम घूम के जो है एक स्ट्रक्चर ऐसे बना लेता है, जिसे हम बोलते हैं कुकून बोलते हैं, जिसे हम बोलते हैं कुकून। वैसे ये कैटरपिलर हमारा है, मान लीजिए ये घूम घूम के अपने चारों तरफ, चारों तरफ ये जो है ये कुकून बना लेगा, वाइट कलर का स्ट्रक्चर, जिसे प्रोटेक्टिव सेल बोलते हैं, अंडा होता है वाइट कलर का बाहर बाहर होता है, वैसे इसके चारों तरफ ये बना लेता है, ठीक है। अब इसके अंदर जो है कुकून के अंदर अंदर जो है इनसाइड जो है लार्वा रहता है, लार्वा रहता है मतलब कि छोटा जीव रहता है, बेबी, जिसे हम प्यूपा बोलते हैं, इसी के अंदर ये रहता है। अब प्यूपा जो है कुछ दिनों के बाद टूट जाता है, ये कुकून जो है, और प्यूपा नहीं, कुकून हमारा जो है कुछ समय के बाद अपने आप हेच हो जाता है, टूट जाता है, जिससे एक जिससे एक प्यूपा जो है या एक इंसेक्ट हमें मिल जाता है, ठीक है। ये तो रहा इसका कॉन्सेप्ट, ठीक, कैसे क्या है इसका बाहर निकलता है और फिर यही बड़ा होता जाता है। बेटा एक बार में एक इंटरेस्टिंग फैक्ट देख लेते हैं।
अगर देखिए बेटा 200 से 300 कुकून्स हमें अगर मिल रहा है, 200 से 300 कुकून्स जो है अगर हमें ज़रूरत पड़ती है वन पाउंड सिल्क बनाने के लिए, वन पाउंड सिल्क बनाने के लिए हमें नियर अबाउट 200 से 300 कुकून्स की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं Sericulture. अभी हमने बात किया Sericulture है क्या, Sericulture की हमने बात किया था अभी। Sericulture है, sericulture is the cultivation and management of silk moth to obtain, to obtain silk is known as sericulture. ठीक, Sericulture क्या था कि सिल्क वॉर्म को जो है कल्टीवेट, सिल्क वॉर्म को जो है पालना, जिस सिल्क के लिए, इसी को हम बोलते हैं Sericulture बोलते हैं। इस Sericulture का सबसे पह-, पहले जो है रैंकिंग पे नंबर, नंबर वन जो है Sericulture पे जो है चाइना है। China is the first position the production of silk, and then second number पे कौन, क्या है हमारा, इंडिया है। India is the second position. First position पे हमारा है चाइना और सेकंड पोजीशन पे इंडिया सिल्क प्रोडक्शन के बाद में। ठीक है, सिल्क कैसे ऑब्टेन करते हैं वो जानते हैं। पहले तो हम ये स्ट्रक्चर समझ लिए हैं, एक बार और देख लेते हैं। सिल्क प्रोडक्ट सबसे पहले मलबरी लीफ में रहता है, अ, बटरफ्लाई रहती है। ये एक बार में जो है कम से कम वन फर्स्ट टाइम में जो है 400 से 500 के बीच में अंडे देती है। अंडा जो है कुछ समय के बाद बड़ा होता है, मलबरी लीफ को खाता है, पत्तियों को खाता है। पत्तियों को खाने के बाद जो है ये देखिए पत्तियों को खाया, पत्तियों खाने के बाद जो ये इंसेक्ट होगा वो राउंड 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 घूमता जाता है, जिसके बाहर ही एक प्रोटेक्टिव लेयर बन जाती है, प्रोटेक्टिव लेयर बन जाती है। अब ये प्रोटेक्टिव लेयर के अंदर ये कल ब्लैक ब्लैक दिख रहा है, इसको हम प्यूपा बोलता हूँ। ठीक है, इसी से जो है इस प्यूपा अगर टूट गया, इसी के अंदर ये रहता है, और अगर ये टूट जाता है ये बाहर निकल गया, और ये जो निकल जाता है इसी से हम सिल्क प्रोडक्ट्स करते हैं, और ये फिर बड़ा हो जाता है, ये लाइफ साइकिल बन जाता है। ये इनका एक लाइफ साइकिल चलता रहता है। ठीक है, हम बात करते हैं from the cocoons to silk. Cocoon से हम सिल्क कैसे ऑब्टेन करेंगे वो देखते हैं। कुकून से हम सिल्क कैसे बनाएँगे वो देखते हैं बेटा। सबसे पहले इसका प्रोसेस क्या होता है, जो फीमेल silk moth होती है, फीमेल silk moth को एक एल्युमिनियम बॉक्स के अंदर रखा जाता है। इसको इसलिए इसमें क्योंकि एक सूटेबल इसको टेम्परेचर मिलता है जिससे अंडे, अंडे ये ले कर सकें, अंडे दे सकें। एक प्रोटेक्टिव इन्वायरमेंट मिलता है, प्रोटेक्टिव टेम्परेचर यहाँ पर रहता है, जिससे जो है ये फ्री फ्रॉम इम्प्योरिटीज़ होती है। यहाँ पर इम्प्योरिटीज़ नहीं होती हैं, डस्ट वगैरह नहीं होते, बहुत अच्छा एल्युमिनियम का बॉक्स होता है। इसमें फीमेल silk moth को रखा जाता है।
अब फीमेल silk moth जो है इसमें क्या करती है बेटा, अंडे देने के बाद तुरंत ये मर जाती है, तुरंत ये मर जाती है, ठीक है। तो इसके बाद क्या, हाँ अंडे दे दिए, अंडे देने, अंडे देकर मर जाती है। तो ये अंडे का अभी हमने बात किया था, अच्छा टेम्परेचर सूटेबल टेम्परेचर में रखा जाता है, जिसे हेचिंग फॉर टेन डेज़ के लिए रखा जाता है, जिसे हम बोलते हैं इंक्यूबेशन पीरियड बोलते हैं। ये अंडे इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है, जैसे silk moth, silk female silk moth ने अंडे हेच कर दिए, अब उस अंडे को जो है एक पर्टिकुलर सूटेबल टेम्परेचर में रखा जाता है हेचिंग के लिए, जिसे हम टेन डेज़ का पीरियड बोलते हैं, टेन डेज़ का बोलते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, इंक्यूबेशन पीरियड बोलते हैं। इस इंक्यूबेशन पीरियड में जो है अंडा जो है हेच्ड होता है, टूटता है, जिससे लार्वा या कैटरपिलर बाहर निकलता है। ये कैटरपिलर जो है मलबरी लीफ को खाता है, मैंने बताया मलबरी लीफ को खाता है और अपने वेट का जो है बड़ा हो जाता है। लगभग लगभग फाइव टू सिक्स वीक लगते हैं इसको, और अप, कितने टाइम कितना बड़ा हुआ, थ्री इंच बड़ा हो जाता है। ये तो इसका हो गया रेयरिंग का प्रोसेस, और कैसे इसको रेयरिंग करते हैं। फर्स्ट हमारा स्टेप ये हो गया, मतलब उसकी रेयरिंग कैसे होती है, कैसे हमें कराना है। सेकंड बात करते हैं हम कि देन अब क्या करते हैं, इसको जो है जो ये कैटरपिलर, जो ये हमारा कैटरपिलर या लार्वा होता है, इसको एक बम्बू, बैम्बू ट्री होता, बैम्बू ट्रे होते हैं, जैसे ही आपको दिख रहा है बैम्बू ट्रे होता है, इसमें इनको रखा जाता है। इसलिए रखा जाता है क्योंकि इसके अंदर ये स्पिन करते हैं। हमने बताया था ना कि जो अंदर लार्वा या कुकून होता है, लार्वा या कैटरपिलर होता है, ये राउंड राउंड करता है। राउंड राउंड करने से जो है ये अप, एक, सीक्रेट करता है, एक लार्वा सीक्रेट का जैसे चिपचिपा रहता है। ये जो है इसके चारों तरफ एक प्रोटेक्टिव लेयर बना देती है। ये प्रोटेक्टिव लेयर बन जाए, जैसे अंडे में वाइट वाइट बाहर रहती है, वो प्रोटेक्टिव लेयर बन जाती है। स्पिन इसी के अंदर होता है, जिससे ये अच्छा इनको टेम्परेचर है, मतलब थ्री से एट डेज़ तक इनको लगता है। ये हो गया प्रोसेस। अब हम थर्ड प्रोसेस में क्या करते हैं, थर्ड में क्या होता है अब देखते हैं बेटा। देखिए कैटरपिलर था हमारा, लार्वा था, वो राउंड राउंड कर लिया, जिसके बाहर अपने बाहर एक प्रोटेक्टिव लेयर इन्वायरमेंट कर लिया, प्रोटेक्टिव लेयर बना लिया, प्रोटेक्टिव लेयर क्रिएट कर लिया। अब उस प्रोटेक्टिव लेयर में जो है एक अंदर प्यूपा होता है, जिसे इंसेक्ट बोलते हैं, प्यूपा होता है। लेकिन हमें अंडा ना निकलने पाए, अंडा हेच ना होने पाए, अंडा अब ना टूट पाए, इसके लिए हम क्या करते हैं, उसके अंदर ही इंसेक्ट बना रहता है, बना रहे तो हम क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप पे क्या होता है, उस कुकून को ले करके, ये जो वाइट वाइट होगा, इस कुकून को ले करके हम इसको गर्म पानी में बॉईल करें या माइक्रोवेव में गर्म कर दें या धूप में रख देते हैं, मतलब कुछ मिलाकर इसको हमें गर्म करना होता है। गर्म करने से क्या होता है, जो अंदर जो प्यूपा होता है वो किल्ड हो जाता है, मर जाता है। इसके अंदर कुकून के अंदर ही प्यूपा मर जाता है, ठीक, प्यूपा मर गया। अब जो हमारे पास जो कुकून बचा, कुकून है अनवुंडेड, मतलब फूटा हुआ या खुला हुआ जिसे कुकून बोलते हैं। कुकून हमारा इस तरीके का रहेगा, अंदर ही फूट जाता है, ठीक, अंदर मर गया। अब हम इस कुकून को ले करके जो है ले लेते हैं, इस कुकून को जो है वहाँ से अलग कर लेते हैं, जिसे हम रेयरिंग प्रोसेस बोलते हैं। रेयरिंग प्रोसेस में क्या होता है, ऑब्टेनिंग, ठीक है, अनवुंडेड जो है, अनवुंडेड कुकून्स ऑब्टेन्ड किए जाते हैं, मतलब obtaining of unwounded cocoons is known as reeling. तो हम ये रीलिंग प्रोसेस होके मतलब हमें अलग कर लेते हैं उसमें से। अलग करने के बाद क्या करते हैं, अब हम वो आ, उसको अलग कर लिए, अलग कर लिए, सिल्क का फिलामेंट बना लिए और जो प्यूपा था वो भी हट गया। हमारे पास अब बचा क्या, एक यार। अब हमारे पास ये जो बचे वाइट वाइट होता है ये हमारा बच गया, जिसको हम यार में कन्वर्ट कर लेते हैं, मतलब यार में ऐसे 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 इनको बना लेते हैं, एक धागे टाइप का स्ट्रक्चर बना लेते हैं, यार बनाते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, वीवन फैब्रिक करते हैं, थ्रोइंग वीवन फैब्रिक, इसे हम क्या कहते हैं, वीवन फैब्रिक होता है, यार्न होता है। ये जो है अभी रॉ सिल्क होता है, इतना मजबूत हार्ड होता है अभी ये। इसकी हार्डनेस को ख़त्म करने के लिए हम इसको वॉश करते हैं, वॉश करते हैं, जिसमें इसमें एक सेरिन, सेरिसिन, अगर वो जो प्यूपा था हमने देखा था जो, बट जो प्यूपा था, प्यूपा क्या कुकून था, उस कुकून में जो है 70 से 80 परसेंट तक था, तो 70 से 80 परसेंट पे हमारा रहता है कुकून पे जो हमारा फैब्रिक होता है, जो हमारा फैब्रिक था वो होता है, ठीक है, फाइबर था, मतलब जो वाइट वाइट। और इसमें जो है थर्टी से ट्वेंटी परसेंट जो है वो रहता है सेरिसिन प्रोटीन होता है, प्रोटीन होता, ठीक है, सेरिसिन प्रोटीन बोलते हैं, जिससे ये अभी हार्ड रहता है। अभी ये क्या रहता है, सेरिसिन रहता है, जिससे अभी ये क्या रहता है, हार्ड रहता है। अब इसकी हार्डनेस को ख़त्म करने के लिए हम इसको भी फिर से वॉश करते हैं, वॉश करते हैं। वॉश करने के बाद क्या होता है, वॉश करेंगे जिससे अब ये वॉश हो जाए, वो हट, सेरिसिन अब ख़त्म हो जाता है। अब ये क्या हो जाता है, लाइट हो जाता है, सॉफ्ट हो जाता है और शाइनी चमकने लगता है। इस तरीके से हम इनको गेट करते हैं। ठीक है, बात करते हैं टाइप्स ऑफ सिल्क। सिल्क के टाइप की बात करते हैं, कितने प्रकार के सिल्क होते हैं। ठीक है, तो अलग-अलग वैरायटी के silk moth होते हैं, उनसे जो है अलग-अलग टाइप के सिल्क ऑब्टेन किए जाते हैं। अलग-अलग उनके टेक्सचर, क्वालिटी, इनके कोर्स, स्मूथनेस, शाइनिंग के अकॉर्डिंग अलग-अलग होते हैं। लेकिन जो मलबरी जो लीव होता है, मलबरी जो सिल्क होता है, ये सॉफ्ट और लास्टर इलास्टिक एंड कैन, क्यों? क्योंकि ये जो है ज़्यादा अट्रैक्टिव होता है, क्योंकि इसे पूरा आर्टिफिशियली गेट, हम इसको जो है पूरा गेट करते हैं, एक बहुत बड़ा प्रोसेस होता है। ठीक है, अच्छा होता है। डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो होते हैं, कोशा होता है, क्रेप होता है, मरबरी होता है, मूगा होता है, ये सारे टाइप के सिल्क अवेलेबल होते हैं। इतने टाइप के सिल्क होते हैं। ठीक है, ये तो सिल्क हो गया। बात करते हैं हम बेटा, एक सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि हेल्थ हजार्डस होते हैं, मतलब जो वर्कर जो हैं शॉर्ट, जो वर्कर जो हैं जो इस तरीके के एम्प्लॉय जो इन इंडस्ट्री में काम करते हैं, जैसे ऊल इंडस्ट्री में या सिल्क इंडस्ट्री में काम करते हैं, उनके लिए हेल्थ का खतरा रहता है। जो ऊल इंडस्ट्री में काम करते हैं, जो ऊल इंडस्ट्री में काम करते हैं, उनको एक सॉर्टर डिसीज़ हो जाती है। सॉर्टर डिसीज़ क्या होती है? ब्लड डिसीज़ होती है, ब्लड फेटल ब्लड डिसीज़ होती है, फेटल ब्लड इसे सॉर्टर डिसीज़ बोलते हैं, ये हो जाती है, जिससे इनको जो है सांस लेने में बैक्टीरिया की प्रॉब्लम हो जाती है। ठीक है, बैसिलस एंथ्रासाइस बोलते हैं, प्रेजेंट हमारे इसमें ऊल में प्रेजेंट होता है, जो हमारे अंदर आ जाते हैं, जिससे हमें फेटल ब्लड डिसीज या सॉर्टर डिसीज़ हो जाती है। ये ऊल से होता है, ऊल फैक्ट्रियों में होता है। लंग्स इन्फेक्शन होता है बेटा, लंग्स इन्फेक्शन जो है, जो वर्कर जो है सिल्क इंडस्ट्री में वर्क करते हैं, काम करते हैं, उनको लंग इन्फेक्शन की बीमारी हो जाती है। मतलब कि लंग्स की इन्फेक्शन की बीमारी, क्योंकि अभी हमने देखा कि जब बॉयल वाटर बॉयल ऑयल करते हैं, कुकून को बॉयल करते हैं, कुकून को मारते हैं, जो वैपर जाता है, जो ऊपर जो वैपर उड़ के जाता है, ये इनके वैपर सांस लेते हैं तो उनके सांस अंदर जाता है, जैसे लंग्स को इन्फेक्ट कर देता है, लंग्स को इन्फेक्ट करते हैं, जिससे हमें अस्थमा की बीमारी से ब्रीथिंग प्रॉब्लम हो जाती है। ठीक है, तो इस तरीके की प्रॉब्लम जो है, जो यहाँ के जो वर्कर होते हैं, जो ऑक्यूपेशनल यहाँ पे लोग होते हैं, जो लोग काम करते हैं, उनको इस तरीके की बीमारी हो जाती है। तो हमारा ये टॉपिक ख़त्म होता है। पूरा टॉपिक हमने समझ लिया, टॉपिक में था क्या, सब टॉपिक पे था क्या। ठीक है, अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट में लिख दीजिएगा। ठीक है स्टूडेंट, तो okay, thank you very much.